रामोजी फाउंडेशन के तत्वाधान में निर्मित इब्राहिमपट्टनम क्षेत्रीय परिवहन कार्यालय का उद्घाटन जिला परिषद अध्यक्ष तीगला अनीता रेड्डी, एमएलसी एग्गा मल्लेश, इब्राहिमपट्टनम विधायक मलरेड्डी रंगारेड्डी के साथ राज्य परिवहन और बीसी कल्याण मंत्री पोन्नम प्रभाकर ने किया।
मंत्री पोन्नम प्रभाकर ने कहा, रामोजी संस्थान द्वारा दो करोड़ बीस लाख से परिवहन कार्यालय स्थापित करना सराहनीय बात है। नवीनतम तकनीक के साथ सभी प्रकार की सुविधाओं से युक्त क्षेत्रीय परिवहन कार्यालय स्थापित करना एक अच्छा विकास है। सड़क सुरक्षा कार्यक्रमों से संबंधित वॉल पोस्टर का विमोचन किया गया। पता चला है कि सरकार परिवहन से जुड़े उनसठ विभागों के साथ समीक्षा कर चुकी है। उन्होंने कहा कि राज्य भर में और भी कार्यक्रम किए जाएंगे। उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री रेवंत रेड्डी के नेतृत्व में हम लोगों की जरूरतों के मुताबिक काम करेंगे। विधायक मलरेड्डी रंगारेड्डी ने कहा कि रामोजी फाउंडेशन के सहयोग से इब्राहिमपट्टनम में आरटीओ कार्यालय खोलना खुशी की बात है।
congress एमएलसी उम्मीदवार के रूप में मौका पाने वाले हरीश कुमार और बालमुरी वेंकट ने विधान कोटे की दो विधान परिषद सीटों के लिए नामांकन दाखिल किया है। उप मुख्यमंत्री भट्टी विक्रमार्क के साथ मंत्री उत्तम कुमार रेड्डी और पोंगुलेटी श्रीनिवास रेड्डी ने नामांकन कार्यक्रम में भाग लिया।
मंत्री उत्तम कुमार रेड्डी ने कहा कि पार्टी में मेहनत करने वालों को ही पहचान मिलेगी। नामांकन के बाद नेताओं ने गांधी भवन पहुंचकर टीपीसीसी के कार्यकारी अध्यक्ष महेश कुमार गौड़ को शॉल और फूल माला से सम्मानित किया। इस कार्यक्रम में प्रशंसकों और कार्यकर्ताओं ने जमकर हिस्सा लिया।
bjp सांसद बंडी संजय ने Telangana के मंत्री पोन्नम प्रभाकर की अयोध्या धुरी पर की गई टिप्पणी पर जवाब दिया। मंत्री ने इस पर पलटवार करते हुए कहा कि अयोध्या मुद्दे पर अनुचित टिप्पणी करना अच्छी परंपरा नहीं है।
उन्होंने प्रधानमंत्री मोदी के आह्वान पर करीमनगर में शिव मंदिर की सफाई की। पोन्नम प्रभाकर ने कहा कि मंत्री पद पर रहते हुए राशन के चावल के रूप में अयोध्या धुरी का मजाक उड़ाना अच्छी परंपरा नहीं है। वह अपने परिवार के सदस्यों से पूछना चाहते हैं कि अक्षती क्या है और इसका महत्व क्या है। संजय ने कहा कि महत्वपूर्ण अयोध्या धुरी के बारे में जाने बिना श्री राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम का राजनीतिकरण करना congress के लिए उचित नहीं है।
सीपीएम पार्टी के राज्य सचिव तम्मिनेनी वीरभद्रम पर इलाज का असर हो रहा है। एआईजी डॉक्टरों ने कहा, इस हद तक तम्मिनेनी हेल्थ बुलेटिन जारी किया गया। उन्होंने कहा कि तम्मिनेनी का स्वास्थ्य स्थिर है और उनके स्वास्थ्य पर कड़ी निगरानी रखी जा रही है।
डॉक्टरों ने कहा कि अगले दो दिन अहम होंगे। इसी बीच तम्मिनेनी वीरभद्रम सोमवार को खम्मम जिले के ग्रामीण मंडल के अंतर्गत अपने पैतृक गांव तेल दारूपल्ली में बीमार पड़ गए। इस अवसर पर उप मुख्यमंत्री भट्टी विक्रमार्क और मंत्री पोंगुलेटी श्रीनिवास रेड्डी ने तम्मिनेनी के स्वास्थ्य के बारे में जानकारी ली।
केटीआर ने congress party अडानी मामले में मुख्य टिप्पणियां की। जनता को congress भाजपा की राजनीति समझनी चाहिए। उन्होंने आलोचना की कि congress भाजपा पार्टियां बीआरएस को हराने और उसे मुश्किल में डालने के लिए एकजुट होने का आह्वान कर रही है।
रेवंत रेड्डी ने चुनाव से पहले कहा था कि अडानी का चुराया हुआ तेरह लाख करोड़ रुपए का पैसा प्रधानमंत्री और bjp के पास जाएगा। रेवंत रेड्डी जो चुनाव से पहले चोर था, अब दावोस का गवाह है और यह संकेत दे रहा है कि वह इसके साथ मिला हुआ है। उन्होंने कहा कि congress party अवसरवादी और पतनशील राजनीति कर रही है। उन्होंने गंभीर आरोप लगाते हुए कहा कि सरकार और मुख्यमंत्री मिलकर bjp के इशारे पर काम कर रहे हैं।
हैदराबाद जीएमसी में लंबित 12,000 करोड़ के बकाया को तत्काल जारी करने की मांग को लेकर जीएचएमसी के ठेकेदारों ने हैदराबाद धरना चौक पर धरना दिया। उन्होंने रोष व्यक्त किया कि पिछले वर्ष फरवरी 2023 से लंबित बिलों का भुगतान नहीं किया गया है।
ठेकेदारों ने congress सरकार से लंबित बिलों का भुगतान करके उनका समर्थन करने की अपील की और फिर भी congress सरकार ने जवाब दिया।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इसी महीने की 19 तारीख को चेन्नई आएंगे। इसी तरह वह तीन दिनों तक राज्य का दौरा करेंगे। अयोध्या श्री राम मंदिर में हो रही प्राण प्रतिष्ठा की पृष्ठभूमि में वह देश भर के प्रसिद्ध मंदिरों में जा रहे हैं और उन क्षेत्रों की नदियों और तीर्थों से पवित्र जल एकत्र कर रहे हैं।
इसी के तहत मोदी कल शाम चार बजकर पचास मिनट बजे बेंगलुरु से विशेष उड़ान से चेन्नई आ रहे हैं। राज्यपाल आर एन रवि, मुख्यमंत्री एम के स्टालिन, मंत्री और भाजपा के राज्य नेता हवाई अड्डे पर उनका गर्मजोशी से स्वागत करेंगे। इसके बाद वे हवाई अड्डे से हेलीकॉप्टर से मरीना बीच पर नेपियर ब्रिज के पास अडायर आईएनएस हेलीपैड तक जाएंगे। वहां से कार द्वारा नेहरू स्टेडियम पहुंचेंगे।
वह उस स्टेडियम में खेलो इंडिया के मैचों की शुरुआत करेंगे। मालूम हो कि ये प्रतियोगिताएं कल से 31 दिसंबर तक चेन्नई, मदुरई, त्रिची और कोयम्बटूर शहरों में आयोजित की जाएंगी। इन प्रतियोगिताओं में 18 वर्ष से कम आयु के 6000 से अधिक एथलीट भाग ले रहे हैं।
मंत्री कोमटिरेड्डी वेंकट रेड्डी ने कहा कि Telangana को एविएशन हब बनाया जाएगा। मंत्री कोमटिरेड्डी वेंकट रेड्डी ने केंद्रीय नागरिक उड्डयन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया से हैदराबाद से अमेरिका के लिए सीधी उड़ान संचालित करने को कहा है। उन्होंने हैदराबाद को सबसे बड़े civil aviation air show Wings India 2024 और ग्लोबल एविएशन समिट 2024 की मेजबानी का अवसर देने के लिए नागरिक उड्डयन मंत्रालय, भारत सरकार और फिक्की को धन्यवाद दिया।
मंत्री कोमटिरेड्डी वेंकट रेड्डी ने कहा कि ये दो कार्यक्रम हमारे लिए अपने राज्य और राजधानी हैदराबाद को विमानन उद्योग के सामने प्रदर्शित करने का एक बड़ा अवसर है, जिसमें देश के विमानन और एरोस्पेस क्षेत्र के लिए एक जीवंत माहौल है। मंत्री ने कहा कि Telangana भारत में सबसे तेजी से बढ़ने वाला राज्य है। उन्होंने कहा कि विश्व बैंक की कारोबार सुगमता में Telangana शीर्ष पर है। इस अवसर पर यह याद दिलाया गया कि मर्सर की रिपोर्ट, जो दुनिया में गुणवत्तापूर्ण जीवन के लिए उपयुक्त शहरों की रैंकिंग करती है, ने हैदराबाद को भारत में सबसे रहने योग्य शहर बताया।
स्विट्जरलैंड के दावोस में आयोजित विश्व आर्थिक मंच के सम्मेलन में शामिल हुए सीएम रेवंत रेड्डी ने स्वास्थ्य सेवा के डिजिटलीकरण के मुद्दे पर बात की। यह घोषणा की गई कि Telangana राज्य के सभी लोगों को डिजिटल स्वास्थ्य कार्ड प्रदान किए जाएंगे और इसी उद्देश्य के लिए डिजिटल स्वास्थ्य कार्ड बनाए जा रहे हैं।
रेवंत ने इस अवसर पर आश्वासन दिया कि डिजिटल स्वास्थ्य कार्ड की डेटा सुरक्षा और गोपनीयता की रक्षा की जाएगी। उन्होंने कहा कि हम सरकारी और निजी भागीदारी के सहयोग से अत्याधुनिक तकनीक की मदद से गुणवत्तापूर्ण चिकित्सा सेवाएं प्रदान करेंगे। उनका लक्ष्य राज्य के सभी लोगों को सर्वोत्तम चिकित्सा सेवाएं प्रदान करना है। रेवंत ने बताया कि राजीव आरोग्यश्री के तहत गरीबों को 10 लाख तक की मुफ्त चिकित्सा सेवाएं प्रदान की जा रही हैं। रेवंत रेड्डी ने कहा कि हैदराबाद बेहतरीन चिकित्सा सेवाओं और सॉफ्टवेयर सेवाओं की राजधानी है। उन्होंने कहा कि दुनिया की 33% वैक्सीन और दवाइयां हैदराबाद शहर में बनती हैं। इस हद तक उन्होंने निवेशकों को आकर्षित करने के लिए भाषण दिया।
मुख्य सचिव शांति कुमारी ने आदेश दिया है कि हैदराबाद पब्लिक गार्डन में आयोजित होने वाले गणतंत्र दिवस समारोह की व्यवस्था के लिए विभिन्न विभाग समन्वय करें। सीएस ने कहा कि राज्यपाल तमिलिसाई इस महीने की 26 तारीख को सार्वजनिक उद्यानों में राष्ट्रीय ध्वज का अनावरण करेंगी।
सीएस शांति कुमारी ने पुलिस विभाग को गणतंत्र दिवस समारोह के लिए सशस्त्र सुरक्षा के साथ साथ यातायात में व्यवधान को रोकने के उपाय करने की सलाह दी। आर एंड बी विभाग को राजभवन, सचिवालय, विधानमंडल, उच्च न्यायालय और अन्य महत्वपूर्ण सरकारी भवनों को बिजली की रोशनी से सजाने का आदेश दिया गया था। उन्होंने बिजली विभाग के अधिकारियों से कहा कि वे निर्बाध बिजली आपूर्ति सुनिश्चित करने के उपाय करें। स्वास्थ्य विभाग को स्पष्ट कर दिया गया है कि एम्बुलेंस एवं ओआरएस पैकेट उपलब्ध कराए जाएंगे। उन्होंने नगरपालिका प्रशासन विभाग को स्वच्छता कार्यों और पेयजल आपूर्ति के लिए पर्याप्त व्यवस्था करने को कहा। सचिवालय में सीएस द्वारा की गई समीक्षा में डीजीपी रवि गुप्ता और विभिन्न प्रभागों के अन्य वरिष्ठ अधिकारियों ने भाग लिया।
मंत्री पोन्नम प्रभाकर ने Rajiv Gandhi under 19 league T twenty cricket championship का उद्घाटन किया। वाटर वर्क्स ग्राउंड में आयोजित उद्घाटन कार्यक्रम में अंबरपेट मुख्य अतिथि थी और उन्होंने खेलों का उद्घाटन किया।
मंत्री पोन्नम प्रभाकर ने कहा कि Telangana राज्य में congress सरकार बनने के बाद छात्रों को युवा खेलों में भाग लेने के लिए खेलों को प्राथमिकता दी जाएगी। मंत्री ने कहा कि मुख्यमंत्री रेवंत रेड्डी समापन समारोह में भाग ले रहे हैं। इस कार्यक्रम में पूर्व सांसद वी हनुमंतराव और शंभुला श्रीकांत गौड़ ने हिस्सा लिया।
अतिरिक्त संसाधन जुटाने पर ध्यान केंद्रित करने के अलावा उप मुख्यमंत्री मल्लू भट्टी विक्रमार्क के अधिकारियों को लंबित बकाया राशि वसूलने के लिए गतिविधियां तैयार करने का निर्देश दिया है। डिप्टी सीएम ने सचिवालय में विभिन्न विभागों के अधिकारियों के साथ बैठक की और अतिरिक्त संसाधन जुटाने की समीक्षा की।
डिप्टी सीएम भट्टी ने वित्त विभाग के प्रधान विशेष सचिव रामकृष्ण राव के साथ उद्योग, खान एवं भूमिगत संसाधन, housing corporation, TSIIC, housing board और एचएमडीए के अधिकारियों के साथ बैठक की। मंत्री ने विभागवार सरकार के लंबित बकाये पर चर्चा की। उद्योगों, टीएसआईआईसी और एचएमडीए की भूमि बिक्री, सरकार को प्राप्त राजस्व, अभी तक प्राप्त बकाया और धन जुटाने के लिए संबंधित विभागों द्वारा नियोजित गतिविधियों पर व्यापक चर्चा हुई। इसमें स्पष्ट किया गया है कि राज्य सरकार को मिलने वाले एक एक पैसे की वसूली की जिम्मेदारी संबंधित विभाग के अधिकारियों को लेनी चाहिए। औद्योगिक पार्कों को उपयोग में लाने के लिए सभी उपाय किए जाने चाहिए। खान अधिकारियों ने रॉयल्टी से राजस्व बढ़ाने के अन्य अवसरों के बारे में जानकारी ली।
हर महीने 200 यूनिट घरेलू बिजली की मुफ्त आपूर्ति की गारंटी को लागू करने के लिए राज्य सरकार ने प्रयास तेज कर दिए हैं। बिजली वितरण कंपनियों को हाल ही में यह गणना करने के लिए कहा गया है कि इस गारंटी के कार्यान्वयन के कारण कितना वित्तीय बोझ आएगा। इस महीने की पहली तारीख तक पता चला है कि राज्य भर में कुल घरेलू बिजली कनेक्शन इकतीस लाख अड़तालीस हजार करोड़ से ज़्यादा हैं।
प्रति माह 200 यूनिट तक 5 लाख करोड़ तक खर्च होता है। इन कनेक्शनों से डिस्कॉम को हर महीने बिजली बिल पर करीब 350 करोड़ की आय हो रही है। यदि इस करोड़ पाँच लाख घरों को मुफ्त बिजली दी जाती है तो राज्य सरकार को यह राशि DISCMS को देनी होगी। वर्तमान खपत के आधार पर मुफ्त बिजली आपूर्ति तभी संभव है जब राज्य सरकार DISC को प्रति वर्ष लगभग 4,200 करोड़ रुपए का भुगतान करेगी। दूसरी ओर सरकार मुफ्त बिजली पाने वाले 1.05 करोड़ घरों के उपभोक्ताओं का विवरण दर्ज करने के लिए एक विशेष पोर्टल उपलब्ध कराने की योजना बना रही है। जो उपभोक्ता इस योजना के तहत जुड़ना चाहते हैं उनके बिजली कनेक्शन का सारा विवरण इसमें दर्ज किया जाएगा। एक चर्चा यह भी चल रही है कि यदि प्रति माह 200 यूनिट तक बिजली की खपत करने वाले सभी घरेलू कनेक्शनों को सौर ऊर्जा प्रदान की जाती है तो राज्य सरकार को सब्सिडी के तहत DISC को सालाना 4,200 करोड़ रुपए देने की आवश्यकता नहीं होगी। लेकिन अधिकारियों का अनुमान है कि सौर ऊर्जा इकाइयां स्थापित करने की लागत लगभग 10,000 करोड़ रुपए हो सकती है।
वरिष्ठ अभिनेता और विधायक बालकृष्ण ने कहा कि दिवंगत एनटीआर नवरस के अलंकरण हैं। उन्होंने कहा कि वे नए युवाओं के लिए मार्गदर्शक हैं। एनटीआर के निधन के मौके पर उन्होंने हैदराबाद के एनटीआर घाट पर अपने परिवार के सदस्यों के साथ श्रद्धांजलि अर्पित की।
बालकृष्ण ने कहा कि तेलुगु राज्यों में गरीबों के उत्थान के लिए एनटीआर के प्रयासों को कभी नहीं भूला जाएगा। उन्होंने कहा कि एनटीआर अपने शासन से सभी वर्ग के लोगों के साथ खड़े हुए। उन्होंने कहा कि गरीबों के कल्याण के लिए कई योजनाएं लाई गई हैं। इस दौरान बालकृष्ण, रामकृष्ण समेत उनके परिवार के सदस्य सुहासिनी और कई अन्य लोगों ने फूल चढ़ाकर उन्हें श्रद्धांजलि दी। इससे पहले जूनियर एनटीआर ने अपने बड़े भाई कल्याण राम के साथ अपने दादा एनटीआर को श्रद्धांजलि दी। एनटीआर की कब्र पर फूल चढ़ाए गए और पुष्पांजलि अर्पित की गई। हालांकि बड़ी संख्या में प्रशंसकों और टीडीपी कार्यकर्ताओं के एनटीआर घाट पर एकत्र होने के कारण थोड़ी नोकझोंक हुई।
टीडीपी के संस्थापक अध्यक्ष और पूर्व सीएम एनटीआर की 28वीं पुण्यतिथि कार्यक्रम वनस्थलीपुरम के एनटीआर स्क्वायर पर भव्य रूप से आयोजित किया गया। एलबी नगर विधायक सुधीर रेड्डी ने एनटीआर की प्रतिमा पर माल्यार्पण किया।
तेलुगुदेशम पार्टी के संस्थापक अध्यक्ष और आंध्र प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री नंदमूरी तारक रामाराव ने वनस्थलीपुरम के एनटीआर स्क्वायर में अपनी 28वीं पुण्यतिथि मनाई। एलबी नगर विधायक देवी रेड्डी सुधीर रेड्डी ने एनटीआर की प्रतिमा पर माल्यार्पण कर उन्हें श्रद्धांजलि दी। तेलुगुदेशम पार्टी के राज्य नेता वेंकट गांधी, वेलगा चंद्रशेखर, मुरलीधर रेड्डी और गड्डे विजय नेता ने भाग लिया और एनटीआर की मूर्ति पर पुष्पमाला चढ़ाकर श्रद्धांजलि दी।
केंद्रीय मंत्री किशन रेड्डी ने हनुमान फिल्म के हीरो तेजा सज्जा को बधाई दी। हनुमान के नायक तेजा सज्जा ने केंद्रीय मंत्री किशन रेड्डी से मुलाकात की। केंद्रीय मंत्री किशन रेड्डी ने तेजा सज्जन को बधाई दी, जिन्होंने नई दिल्ली में उनके आवास पर उनसे मुलाकात की।
केंद्रीय मंत्री किशन रेड्डी ने कहा कि उन्हें खुशी है कि देश भर में धूम मचाने वाली फिल्म हनुमान सुपरहिट है। अयोध्या में भगवान श्री राम की प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम के अवसर पर भव्य श्री राम मंदिर के लिए प्रत्येक टिकट से पाँच रुपए का दान सराहनीय है।
जीएचएमसी कमिश्नर रोनाल्ड रोज ने कारवान विधानसभा क्षेत्र की कई कॉलोनियों का दौरा किया। इस मौके पर अधिकारियों को समस्याओं के समाधान का आदेश दिया गया है।
कमिश्नर रोनाल्ड रोज ने विधायक कौसर मोइनुद्दीन के साथ कारवां विधानसभा क्षेत्र की कई कॉलोनियों का दौरा किया। आयुक्त रोनाल्ड रोज ने कारवां विधायक कौसर मोइनुद्दीन के साथ जियागुड़ा, गोलकोंडा किला, टोली चौकी, सालारजंग, आदित्यनगर में सड़क रखरखाव, तूफान जल निकासी, स्वच्छता कार्यों का निरीक्षण किया। विधायक ने आयुक्त को बरसाती जल निकासी, सड़क और स्वच्छता प्रबंधन पर लोगों की समस्याएं बताई। कमिश्नर रोनाल्ड रोज ने मौके पर ही अधिकारियों को सभी समस्याओं का समाधान करने का आदेश दिया।
महालक्ष्मी योजना को लेकर ऑटो चालकों की चिंता को देखते हुए सरकार ऑटो यूनियन के प्रतिनिधियों के साथ बैठक करने जा रही है। इस संबंध में परिवहन मंत्री पोन्नम प्रभाकर सचिवालय में ऑटो यूनियन नेताओं से मुलाकात करेंगे।
हाल ही में उन्होंने मंत्री का ध्यान इस ओर दिलाया कि महालक्ष्मी योजना के तहत महिलाओं के लिए मुफ्त बस यात्रा के कारण ऑटो चालकों को अपनी रोजगार से हाथ धोना पड़ रहा है। इस हद तक सरकार जो राज्य के चौदह ऑटो यूनियनों के प्रतिनिधियों के साथ बैठक करने जा रही है, उनकी समस्याओं को हल करने के लिए एक महत्वपूर्ण निर्णय लेने की संभावना है। कल्याण बोर्ड और वित्तीय सहायता जैसे प्रस्ताव ऑटो यूनियनों ने सरकार के सामने रखे थे।
मंत्री सीतक्का और कोंडा सुरेखा ने कहा कि मेडाराम यात्रा के कार्यों की गुणवत्ता से कोई समझौता करने की जरूरत नहीं है। मंत्रियों ने मेडाराम में मेला व्यवस्थाओं की समीक्षा की है।
अधिकारियों को इस माह के अंत तक काम पूरा करने का आदेश दिया गया। उन्होंने मांग की कि केंद्र को मेडाराम मेले को राष्ट्रीय दर्जा देना चाहिए। उन्होंने मेडाराम मेला में व्यवस्थाओं की समीक्षा की। अधिकारियों को इस माह के अंत तक काम पूरा करने का आदेश दिया गया। उन्होंने मांग की कि केंद्र को मेडाराम मेले को राष्ट्रीय दर्जा देना चाहिए।
bjp के नेता संसदीय चुनाव में राजनीति की अधिकांश सीटें जीतने की योजना बना रहे हैं। इसी के तहत इस महीने के अंत में राज्य के दौरे पर आ रहे प्रधानमंत्री मोदी आदिलाबाद से चुनावी कमी पूरी करेंगे। इसी तरह केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह इस महीने की उनतीस तारीख को राज्य का दौरा करेंगे। राज्य के सत्रह संसदीय क्षेत्रों को पांच क्लस्टरों में बांटा गया है।
करीमनगर, महबूबनगर और एक अन्य क्षेत्र के साथ अमित शाह तीन क्लस्टर बैठकों में हिस्सा लेंगे। बाकी दो क्लस्टर बैठकों के लिए पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा शामिल होंगे। इसी बीच पार्टी bjp प्रदेश कार्यालय में मीडिया कार्यशाला का आयोजन कर रही है। पार्टी के राष्ट्रीय नेता सैयद जफर इस्लाम पार्टी की मजबूती समेत संसदीय चुनाव की रणनीति और प्रक्रियाओं पर नेताओं से चर्चा करेंगे। शाम पाँच बजे समापन सत्र में केंद्रीय नागरिक उड्डयन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया शामिल होंगे। वह मीडिया विभाग द्वारा आयोजित पार्टी प्रक्रियाओं और कार्यक्रमों पर दिशा निर्देश देंगे।
राचकोंडा कमिश्नर सुधीर बाबू ने 25 से 29 जनवरी तक उप्पल के राजीव गांधी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम में होने वाले पांच दिवसीय टेस्ट क्रिकेट मैच की सुरक्षा व्यवस्था की समीक्षा की। डीसीपी मलकाजगिरी पद्मजा ने उप्पल स्टेडियम में आईपीएस और हैदराबाद क्रिकेट एसोसिएशन के प्रतिनिधियों के साथ समीक्षा बैठक की।
सीपी सुधीर बाबू ने कहा कि उप्पल स्टेडियम में क्रिकेट मैचों का आयोजन बहुत प्रतिष्ठित है और राचकोंडा कमिश्नरेट में क्रिकेट प्रतियोगिताओं का आयोजन एक शानदार अवसर है। अधिकारियों को पर्याप्त सुरक्षा इंतजाम करने की सलाह दी गई है। अधिकारियों को दर्शकों को किसी भी असुविधा से बचाने के लिए व्यवस्था करने और सतर्क रहने की सलाह दी गई है, क्योंकि बड़ी संख्या में दर्शकों के आने की संभावना है। अधिकारियों को यह सुनिश्चित करने के लिए हैदराबाद क्रिकेट एसोसिएशन के प्रतिनिधियों के साथ समन्वय करने की सलाह दी गई है कि टिकटों का वितरण ठीक से किया जाए। स्टेडियम के आसपास सीसीटीवी लगाने का सुझाव दिया गया। उन्होंने कहा कि फर्जी टिकट बेचने वालों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई की जाएगी और टिकटों का वितरण पूरी पारदर्शिता के साथ किया जाएगा।
पटानचेरू मंडल के मैत्री मैदान में आयोजित चौंतीसवें मैत्री आमंत्रण क्रिकेट टूर्नामेंट का विधायक महिपाल रेड्डी ने विधिवत उद्घाटन किया। जीएमआर ने कहा कि खिलाड़ियों को हर तरह की सुविधाएं मुहैया कराई जाएंगी।
पटानचेरू विधायक महिपाल रेड्डी ने कहा कि वह खेलों के विकास के लिए काम करेंगे। उन्होंने कहा कि शीघ्र ही सभी मंडलों में मिनी स्टेडियम का निर्माण कराया जाएगा। मुख्य अतिथि पार्षद Mittu Kumar Yadav, Pushpa Nagesh, market committee chairman Bekadi Vijay और स्थानीय जनप्रतिनिधि, वरिष्ठ नेता एवं कार्यकर्ता उपस्थित थे।
भारत नगर ब्रिज पर भीषण सड़क हादसा हो गया। एक युवती टैंकर की चपेट में आ गई और उसकी मौके पर ही मौत हो गई।
भारत नगर ब्रिज पर हादसे में एक युवती की मौत। कुकटपल्ली से स्कूटी पर श्रीनगर कॉलोनी आते समय भारत नगर पुल पर एक टैंकर से टक्कर हो गई। इससे युवती नीचे गिर गई और उसकी मौत हो गई। युवती श्रीनगर कॉलोनी में आरवी एसोसिएट्स में जीआईएस इंजीनियर के रूप में काम करती है। सनत नगर पुलिस ने टैंकर चालक को गिरफ्तार कर लिया है।